भारत में शुरू होने वाला है पूरी दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीनेशन। जी हाँ, एक मार्च से शुरू हो रहा है भारत का phase vaccination phase two. Hello नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शुभम कुमार, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके हमारे हम सभी के परिवार Digi Gyan Classes में। तो आज हम लोग, आज एक मार्च है और आज आप लोग को पता है एक मार्च से भारत में क्या आयोजित होने वाला है, वैक्सीनेशन फेज़ टू आयोजित होने वाला है। वैक्सीनेशन कोविड किसका? कोविड नाइन्टीन का। जैसा कि आप लोग जानते हैं फेज़ वन में किस किस लोगों को वैक्सीनेशन हुआ था, फ्रंट लाइन वर्कर्स, फिर आपके जितने भी हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स थे, चाहे वो नर्सिंग स्टाफ हों, डॉक्टर्स हों, या फिर आप हमारे आर्मी स्टाफ हों, मिलिट्री मैन हों, उन सभी को फेज़ वन में वैक्सीनेशन दिया गया था। अब फेज़ टू में किस किस को वैक्सीनेशन दिया जाएगा ये जान लीजिए। तो दोस्तों साठ साल से अधिक तथा पैंतालीस से लेकर उनसठ वर्ष के वैसे लोगों को भी वैक्सीनेशन दिया जाएगा जिनको अलग से कोई बीमारी है। साठ साल से ज़्यादा उम्र वाले को भी वैक्सीनेशन दिया जाएगा। अब <clears throat> सवाल यह उठता है कि कैसे मिलेगी वैक्सीन? भैया वैक्सीनेशन तो ठीक है, हम समझ गए, लेकिन वैक्सीन मिलेगा कैसे? तो सबसे पहले आपने, आपको क्या करना है, CoWIN two point O, CoWIN two point O portal पर जाना है और अपना नाम रजिस्टर करवाना है। कहने का मतलब आपको अपना नाम पंजीकृत खुद से करवाना पड़ेगा। उसके बाद जब आप पंजीकृत करवाएंगे उसमें आपसे मोबाइल नंबर मांगेगा, दूसरा फिर आपको वो मोबाइल पे ओटीपी भेजेगा। जब आप ओटीपी को वेरीफाई कीजिएगा तो आपको शेड्यूल बताया जाएगा कि कहाँ आना है। जब आपको, जब आप उस शेड्यूल पे जाइएगा, उस जगह पे जाइएगा, जब आपको टीकाकरण होगा आपका, उसके बाद आपको एक रेफरेंस आईडी दे दिया जाएगा। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये उठता है कि क्या-क्या कागजात लगेंगे, क्या-क्या पेपर लगेगा वैक्सीन पढ़ने में। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप लोग याद रखिएगा, पैंतालीस से उनसठ वर्ग के जितने भी उम्र के लोग होंगे जिनको अलग से कोई बीमारी होंगी, उनको अपना जो बीमारी है उनको वो वाला सर्टिफिकेट अपलोड करना है जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे। और तो और नॉर्मल साठ वर्ष के जितने भी लोग हैं उन सभी के लिए सिर्फ एक आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड आपको ले जाना पड़ेगा और एक फ़ोटो पहचान के लिए ले जाना पड़ेगा। तो ये सब कागजात लगने वाला है वैक्सीनेशन में। अब कितना पैसा लगेगा, सबसे बड़ा सवाल उठता है ना कि पैसा कितना लगेगा यार। सब लोग अभी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि वैक्सीनेशन, वैक्सीन लेने में कितना पैसा लगेगा, टीकाकरण, कोरोना वायरस का टीकाकरण में कितना पैसा लगेगा। तो देखिए आपको याद रखना पड़ेगा, जितने भी अगर आप सरकार के थ्रू टीकाकरण करवा रहे हैं, सरकारी संस्था पर अगर आप जाकर टीकाकरण करवा रहे हैं तो आपको एक भी रुपया देने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक भी रुपया नहीं। लेकिन हाँ, अगर आप प्राइवेट हॉस्पिटल्स में, प्राइवेट सेंटर्स पर जाकर वैक्सीनेशन करवा रहे हैं, टीकाकरण करवा रहे हैं, तो आपको I think उन उसका कुछ अमाउंट फिक्स्ड है गवर्नमेंट के द्वारा, I think ढाई सौ रुपया ऐसा कुछ अमाउंट फिक्स्ड है, इतना आपको पैसा देना पड़ेगा। अब सिंपल सी बात है भैया, अब वैक्सीन देखिए अब कितने लोगों तक पहुंचता है, कितने लोगों को जितना जल्दी से जल्दी हो मिलता है, क्योंकि india क्या है, india वैक्सीन को एक्सपोर्ट भी दूसरे देश में कर रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो चलिए फिर आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताइएगा। वीडियो बढ़िया लगा होगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर दीजिएगा इसी प्रकार की वीडियो के लिए। धन्यवाद।